Hello welcome back friends, easy math के यूट्यूब चैनल में पुनः एक बार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको एक बहुत अच्छे Trick के बारे में बताने वाला हूं, जो कि टॉपिक मैंने लिया है एवरेज का, क्वेश्चन नंबर थ्री है, ठीक है। अब देखते हैं कि प्रथम दस विषम प्राकृत संख्याओं का योग और उसका औसत ज्ञात करना है। अगर आपको योग पूछा जाता है तो योग बताना है, अगर उसका औसत पूछा जाता है तो औसत बताना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको मैं वीडियो को कहीं जाइएगा मत, छोड़ के एंड तक ज़रूर देखिए। बहुत ही अच्छा चीज़ अभी आपको सिखाने वाला हूँ, ज़बरदस्त Trick. एक बार सीखेंगे तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अगर चार सेकंड से आपको ज़्यादा टाइम लग गया तो मैं इस यूट्यूब चैनल को ही बंद कर दूँगा, ठीक है। चार सेकंड में अगर आप आंसर नहीं दे पाए तो यूट्यूब चैनल बंद, ठीक है। और अगर कर पाते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल का घंटा जरूर दबाइए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पहले मैं आपको दो इस चीज़ में बताऊंगा। पहले एक तो एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, दूसरा मैं आपको Trick बताऊंगा, ठीक, क्योंकि आपको चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप चीज़ को नहीं समझेंगे तो फिर कैसे अप्लाई कर पाएंगे अचानक से कहीं भी। तो सबसे पहली बात, प्रथम दस विषम प्राकृत संख्या। विषम संख्या पहले आप तो जानते होंगे कि इसको कहा जाता है इंग्लिश में ओड नंबर्स, ठीक है। ओड नंबर्स में लाइक वन, थ्री, फाइव, इस तरह सेवन, इस तरह से प्रथम दस विषम प्राकृत संख्याओं को इसको क्या करना है, प्लस करना है, ठीक है। और ये तो उसका योग पूछा जाता है एग्जाम में, या तो फिर उसका औसत पूछा जाता है, ठीक है। औसत का फॉर्मूला क्या है फ्रेंड्स, औसत बराबर होता है addition of total value and number of value, ठीक है। परिणामों का योग बटे परिणामों की संख्या, उसको औसत कहते हैं, ठीक है। लेकिन ये सब हमको नहीं करना, सीधे बता रहा हूँ। अगर आपको एडिशन पूछा जाता है कि दस विषम प्राकृतिक प्रथम, ध्यान दीजिएगा प्रथम होना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रथम दस विषम प्राकृत संख्याओं का योग अगर आपको पूछा जाता है तो दस दहम सौ, सीधा इसका आंसर हो जाएगा, सीधा देख के ही बता देना है, चार सेकंड भी नहीं लगेगा, दस दहम सौ हो गया इसका। अगर, अगर इसका औसत पूछा जाता है, अगर इसका औसत पूछा जाता है तो इसका आंसर वही होगा, वही होगा, मतलब दस ही होगा उसका, ठीक है। तो अगर यहाँ मैं यहाँ पर अगर योग पूछ लिया, ठीक, तो योग अगर पूछ लिया तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, दस दहम सौ। अगर औसत पूछ लिया तो और वैल्यू रहेगा उसमें, औसत पूछ लिया तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, यही इसका एवरेज हो जाएगा। समझ में आया? अभी समझ में आ जाएगा, फिर से बता रहा हूँ।
अगर योग पूछा तो दस दहम सौ इसी का स्क्वायर कर देना है। योग में क्या करना है, अपन दस का स्क्वायर कर देंगे और औसत में पूछेगा तो जो वैल्यू दिया रहेगा वही उसका उत्तर होगा। जैसे दस दिया है तो इसका औसत दस ही होगा। ठीक है, अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मैं आपको कुछ क्लास वर्क देता हूँ, ठीक है, उसको आपको करना रहेगा। जैसे मैंने यहाँ कुछ क्वेश्चन लिखे हैं, प्रथम बीस विषम प्राकृत संख्याओं का योग, विषम प्राकृत संख्याओं का योग क्या होगा, इसका स्क्वायर होगा, और औसत क्या होगा, इसका एवरेज क्या होगा, यही वैल्यू ही होगा। तो इसका योग 20 का स्क्वायर फ्रेंड्स होता है 20 गुणा 20 मतलब 400, ये इसका योग होगा। औसत कितना हो जाएगा इसका, 20 हो जाएगा। बस इसी तरह सॉल्व करना है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आपको प्रथम 30 विषम प्राकृत संख्याओं का योग पूछ दिया जाएगा तो योग मतलब स्क्वायर कर देंगे इसका, 30 का स्क्वायर क्या होगा, तीन तिया नौ मतलब नौ सौ हो जाएगा इसका। औसत कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। सिंपल, चार सेकंड नहीं लग रहा है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा। इसी तरह से इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमको प्रथम एन विषम प्राकृत संख्या का योग पूछा जाएगा तो उसको हमको स्क्वायर करना है, अगर औसत पूछा जाता है तो वही वैल्यू जो डिजिट दिया रहेगा वही उसका आंसर होगा। क्लियर? ठीक है, समझ आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल का घंटा जरूर दबाइए। दूसरी वीडियो में जल्द ही लेकर आप आ रहा हूँ ट्रिक वाला।